Hello friend, welcome back to my video. आज के इस वीडियो में हम लोग फिर से हाजिर है SSC railway के स्पेशल सेशन में, जिसमें हम लोग 20 प्रश्न करते हैं विथ एक्सप्लेनेशन। हर एक प्रश्नों की आपको व्याख्या दी जाती है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आपने प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर चैनल पर देख लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी पहुंच अधिक से अधिक लोगों तक हो सके और हो सके तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ, पहले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि किसने खालसा पंथ की स्थापना की थी? ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह, गुरु नानक देव, अंगद देव या गुरु रामदास। तो बढ़ते हैं इसके आंसर की तरफ। इसका आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह ने 13 अप्रैल 1699 में बैसाखी के पर्व के दिन खालसा पंथ की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी, ऑप्शन है सरोजिनी नायडू, आनंदीबाई जोशी, अंजू मारा, किरण बेदी। सही जवाब होगा किरण बेदी। किरण बेदी जिनका जन्म 9 जून 1949 को हुआ था, भारत की प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी है। किरण बेदी वर्ष 1972 में भारतीय पुलिस सेवा यानी कि आईपीएस, इंडियन पुलिस सर्विस में शामिल होने वाली प्रथम महिला है। ठीक है, आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? ऑप्शन है कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या हरियाणा। आंसर की ओर बढ़ते हैं। सही जवाब होगा उत्तर प्रदेश। कथक जो है उत्तर प्रदेश का नृत्य है, आपको याद रखना है, कथक उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। इसमें कन्फ्यूजन ये होता है कि कथकली जब की बात की जाए तो ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है, जिसकी उत्पत्ति केरल में 17वीं शताब्दी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, चाइना मैन शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? ऑप्शन है क्रिकेट, पोलो, हॉकी या कबड्डी। इसका जवाब को याद रखना है, चाइना मैन वर्ड जो है वो क्रिकेट के खेल से आया है, या स्पेशली बॉलर के लिए यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑप्शन हैं साहित्य, सिनेमा, विज्ञान या चिकित्सा। क्या सही जवाब होगा सिनेमा। ऑस्कर पुरस्कार सिनेमा जगत का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है, जो अमेरिका की Academy of Motion Picture Arts and Sciences द्वारा दिया जाता है। यह पुरस्कार फिल्म व्यवसाय से जुड़े सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, कलाकार, लेखक व तकनीशियनों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा सालाना पुरस्कार है। ठीक है, सालाना यानी कि साल में एक बार दिया जाता है ऑस्कर। ठीक है, आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सबसे कठोर है? ऑप्शन है सीसा, हीरा, एल्यूमिनियम या ग्रेफाइट। सही जवाब होगा हीरा। ठीक है, हीरा एक क्रिस्टलीय कार्बन है। हीरा पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले सबसे कठोर पदार्थ है। प्राचीन काल से हीरे का उपयोग सजावटी वस्तुओं को रूप में किया जाता है। हीरे का अपवर्तनांक कितना है? 2.42। ये भी आपको याद रखना है, कभी कभी एग्जाम में पूछ दिया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? ऑप्शन है अजमेर, जयपुर, नई दिल्ली या चित्तौड़गढ़। सही जवाब होगा अजमेर। ठीक है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में स्थित है और ख्वाजा साहब के नाम से प्रसिद्ध है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म 1143 ईस्वी को अफगानिस्तान के सिस्तान में हुआ था। ख्वाजा मोइनुद्दीन 1192 में मोहम्मद गौरी के साथ भारत आ गए थे। ठीक है, आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पटना का प्राचीन नाम क्या है, क्या था? ऑप्शन है पाटलिपुत्र, सिलोन, हस्तिनापुर या वैशाली। सही जवाब होगा पटना या पाटलिपुत्र। ठीक है, पटना जो है भारत के बिहार राज्य के पटना जिले में स्थित एक ऐतिहासिक नगर है और राज्य की राजधानी भी है। यह बिहार का सबसे बड़ा नगर है। इसका पुराना नाम की बात की जाए तो है पाटलिपुत्र, पुष्पपुरी या कुसुमपुर, ये तीन नाम रखा गया था। सबसे फेमस नाम है पाटलिपुत्र और पाटलिपुत्र ही इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आगा खान कप का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन है क्रिकेट, जिम्नास्टिक, फुटबॉल या हॉकी। सही जवाब की बात की जाए तो इसका सही जवाब होगा हॉकी। आगा खान कप जो है हॉकी के खेल से संबंधित है। आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? ऑप्शन है नागालैंड, सिक्किम, मणिपुर या केरल। सही जवाब होगा नागालैंड। नागालैंड भारत का एक ऐसा राज्य है जहाँ पर इंग्लिश को राजभाषा का दर्जा दिया गया है, क्योंकि उस राज्य के ज़्यादातर लोग इंग्लिश में ही बात करते हैं। तो याद रखिएगा जवाब क्या है, नागालैंड।
आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक या मध्य प्रदेश। सही जवाब होगा कर्नाटक। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान दक्षिण भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है। यह प्रोजेक्ट टाइगर के तहत सन 1974 में एक टाइगर रिजर्व के रूप में स्थापित किया गया था। किस प्रोजेक्ट के तहत स्थापित किया गया था तो याद रखिएगा, प्रोजेक्ट का नाम था प्रोजेक्ट टाइगर। ठीक है, उसकी स्थापना भी की गई थी टाइगर रिजर्व के तौर पे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे? ऑप्शन है बदरुद्दीन तैयबजी, मोहम्मद अली जिन्ना, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या M.A. Ansari. सही जवाब होगा बहरुद्दीन तैयबजी। बहरुद्दीन तैयबजी 1887 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तीसरे अध्यक्ष थे। WC Banerjee के द्वारा 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष के रूप में शपथ लिया गया था और उन्होंने इसकी स्थापना की थी। आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किस मुगल शासक ने दीन ए इलाही धर्म चलाया था? ऑप्शन है बाबर, अकबर, हुमायूं या शाहजहां। सही जवाब होगा अकबर। दीन ए इलाही को 1582 ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। दीन ए इलाही एक नया धर्म था जिसमें सभी धर्मों के मूल तत्वों को डाला गया था। इसमें प्रमुखता हिंदू एवं मुसलमान धर्म की थी, धर्म है। इसके अलावा पारसी, जैन और ईसाई धर्म के मूल विचारों को भी सम्मिलित किया गया था। ठीक है, तो ये था अकबर के द्वारा चलाया गया दीन इलाही धर्म। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भू स्थिर उपग्रह यानी कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? ऑप्शन है 32,000 किलोमीटर, 36,000 किलोमीटर, 40,000 किलोमीटर या 42,000 किलोमीटर। सही जवाब होगा 36,000 किलोमीटर। एक उपग्रह जिसकी समयावधि 24 घंटे है और एक कक्षा में संकेंद्रित है और पृथ्वी के भूमध्यीय रेखा तल के साथ समतल है, भूस्थित उपग्रह या फिर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट या भूस्थिर उपग्रह कहलाता है। भूस्थिर उपग्रह पृथ्वी की सतह से लगभग 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर चक्कर लगाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्रश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? ऑप्शन है 20,000 हर्ट्ज से कम, 20,000 हर्ट्ज से अधिक, 20 से 20,000 हर्ट्ज के बीच या 20 हर्ट्ज। सही जवाब होगा 20,000 हर्ट्ज से अधिक। पराश्रव्य तरंगें प्रकृति में अनुदैर्ध्य होती है और इनकी आवृत्ति 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है।
आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? ऑप्शन है 1949, 1952, 1951, 1967। आगे बढ़ते अगले इसका एक्सप्लेनेशन की तरफ। तो इसका जवाब होगा 1951। भारतीय संविधान में पहली बार 1951 में संशोधन किया गया। इसमें इसे कॉन्स्टिट्यूशन एक्ट फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 के नाम से जाना जाता है। इसे संसद में तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 10 मई 1951 को पेश किया गया और 18 जून 1951 को संसद में पास कर दिया गया था। आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। 17 नंबर प्रश्न, डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन है हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट या जूडो। इसका सही जवाब होगा फुटबॉल। डूरंड कप या डूरंड फुटबॉल टूर्नामेंट की स्थापना 1888 में हुई थी। यह भारत में फुटबॉल का सबसे पुराना प्रतियोगिता भी है। ठीक है, आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन थे? ऑप्शन है कालिदास, मुंशी प्रेमचंद, रविन्द्रनाथ टैगोर या जयशंकर प्रसाद। इसका सही जवाब होगा महाकवि कालिदास। महायान संस्कृत महाशास्त्रों महाकवि कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम लिखा था। आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? ऑप्शन है doctor Sarvepalli Radhakrishnan, Sardar Vallabh Bhai Patel, doctor Bhimrao Ambedkar, Abdul Kalam Azad. इसका सही जवाब होगा भारत के प्रथम कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। वर्ष 1951 में भारतीय कानून और न्याय मंत्रालय स्थापित किया गया तथा इस विभाग के मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बने थे। उनका कार्यकाल 1947 से 1952 तक रहा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आखिरी प्रश्न आज का कि सन 1907 में शुरू किया गया साहित्य का प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? ऑप्शन है Rudyard Kipling, Mother Teresa, Rabindranath Tagore, Rudolf Christoph. का सही जवाब होगा रुडयार्ड किपलिंग। एक ही याद रखिएगा इस प्रश्न में, रविन्द्रनाथ टैगोर को भारत के पहले व्यक्ति थे या एशियाई पहले व्यक्ति थे जिन्हें साहित्य के क्षेत्र में उनकी कविताओं के लिए उन्हें नोबेल प्राइज दिया गया था। ठीक है फ्रेंड, तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मित्रों के साथ शेयर करिएगा इसी टाइप के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले 20 प्रश्नों के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है फ्रेंड, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।